केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी आज उज्जैन का दौरा करेंगे। यहाँ वो 6,240 से ज्यादा करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली 500 विभिन्न सड़कों का शिलान्यास करने वाले हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी कुल मिलाकर 11 सड़कों का शिलान्यास करेंगे। वहीं इस पूरे कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे, जो कि उज्जैन की आगरा रोड पर आयोजित किया जाएगा। बता दें कि नितिन गडकरी दोपहर 12 बजे उज्जैन पहुंचेंगे, जिसके बाद वो दोपहर 12 से साढ़े बारह बजे तक कोठी पैलेस के पास बने दिव्यांग पार्क का निरीक्षण भी करेंगे। इसके बाद मंत्री महाकालेश्वर मंदिर जाकर भगवान के दर्शन करेंगे और पूजा अर्चना के बाद आगरा रोड उज्जैन के पास डेढ़ बजे सड़कों का शिलान्यास कार्यक्रम में शामिल होंगे। मेरे सहयोगी शब्बीर अहमद भोपाल से हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। शब्बीर, आज नितिन गडकरी 11 सड़कों का शिलान्यास करने वाले हैं।
बिल्कुल, आज केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी Madhya Pradesh की जनता को, खासकर मालवा अंचल की बात की जाए तो मालवा अंचल की जनता को बड़ी सौगातें देने जा रहे हैं। बासठ सौ करोड़ से ज्यादा की सड़क परियोजना की वो शिलान्यास करेंगे। बताया जा रहा है 11 बड़ी सड़कों का ये शिलान्यास है और ये खासकर उज्जैन हो, गरोठ हो या उसके आसपास के जितने भी इलाके हैं वहाँ की सड़क परियोजना का आज वो शिलान्यास करने जा रहे हैं। और ये कह सकते हैं कि आज बड़ी सौगातें मिलने जा रही है। खासकर मालवा अंचल की बात की जाए तो कनेक्टिविटी काफ़ी फ़ायदा होगा, वहाँ के आने जाने वाले लोगों को काफ़ी इससे फ़ायदा मिलने वाला है। क्योंकि हम मालवा अंचल की बात करें तो वहाँ से कई दूसरे राज्यों की ये कह सकते हैं सड़कें जुड़ती है, जैसे महाराष्ट्र की बात की जाए या फिर राजस्थान की बात की जाए तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखते हुए काफ़ी अच्छे से वहाँ पर तैयारियां पहले से ही कर ली गई थी। और आज बताया जा रहा है नितिन गडकरी सुबह 11 बजे के आसपास उज्जैन पहुंचेंगे, फिर उसके बाद वहां पर बाबा महाकाल के दर्शन करेंगे और करीब डेढ़ बजे के पास उज्जैन में एक जगह है वहां पर बड़ा कार्यक्रम किया जाएगा और उसमें नितिन गडकरी के साथ करीब 11 मंत्री यानी एक दर्जन के करीब मंत्री वहां पर मौजूद रहेंगे, सांसद मौजूद रहेंगे, विधायक मौजूद रहेंगे, यानी बड़ी सौगात मिलने जा रही है।
जी
जिस तरीके से आप मंत्रियों का अंदाजा लगाया जा सकता है, इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितनी बड़ी ये परियोजना है, करोड़ों रुपए की ये परियोजना है। और उम्मीद है, लक्ष्य है विभाग का कि 2022 या 2023 तक, कोशिश तो यही है 2022-2023 यानी विधानसभा चुनाव से पहले इन सड़क परियोजना का जनता को सौगात दे दी जाए। तो यह कह सकते हैं आज बड़ी सौगात Madhya Pradesh के मालवा अंचल को मिलने जा रही है।
शब्बीर, देखिए खुद केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी 11 सड़कों का शिलान्यास करने वाले हैं, तो वहां के आसपास के लोगों को या दूर दराज के जो लगातार आना जाना करते हैं अपनी आवाजाही में कितना फर्क पड़ेगा, लोगों को कितनी राहत मिलेगी इन सड़कों से?
11 बड़ी सड़कों का आज उद्घाटन करेंगे केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी।
देखिए अलीशा, बात की जाए तो जो 11 सड़कें हैं उसमें से सबसे महत्वपूर्ण सड़कों की बात कराए जो बात की जाए तो उज्जैन देवास फोर लेन, इसके अलावा Ujjain Jhalawar two lane, Ujjain Badnawar four lane, Ujjain Ujjain Garot one two three और फोर लेन, यानी पहला, दूसरा और तीसरा चारों लेन इसमें बनेगा।
जी
तो इससे अंदाजा लगा लीजिए उज्जैन और देवास दो अलग अलग जिले हैं, इसको जोड़ने का काम किया जाएगा। उज्जैन झालावाड़, झालावाड़ राजस्थान में, इसको टू लेन के जरिए जोड़ना जा, जोड़ा जाएगा। इसके अलावा उज्जैन और बदनावर, उज्जैन और बदनावर में भी काफी दूरी है, इसको भी जोड़ने का सड़कों के जरिए कोशिश की जाएगी। और उज्जैन और गरोठ, उज्जैन और गरोठ में काफी दूरी है, गरोठ मंदसौर में आता है और उज्जैन अलग जिला है, यानी इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। एक जिले से दूसरे जिले को जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, फिर दूसरे जिले से दूसरे राज्य को जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। तो आम जनता के लिए काफी ये लाभदायक है और काफी फायदेमंद ये परियोजना है, क्योंकि लंबे समय से मांग की जा रही थी कि वहां के जिलों को एक दूसरे से जोड़ा जाए, जिससे परिवहन में भी फायदा मिले, लोगों को आवाजाही में भी फायदा मिले, इसके अलावा रोजगार में भी फायदा मिले। जब रोड कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी होती है तो रोजगार में भी का, काफ़ी फायदा होता था, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में आसानी होती है, तो कनेक्टिविटी अच्छी होती है तो व्यापार में भी फायदा मिलता है।
देखिए, खुद केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी 11 नई सड़कों का शिलान्यास करेंगे और कई कार्यक्रमों में शामिल होंगे।
तो जिस
शब्बीर बने रहिए, आगे भी आपसे लगातार खबरों पर अपडेट लेते रहेंगे।